स्वागत नमस्कार बच्चों स्वागत है आपका मैं रोचक विडियो या जानकारी लेकर उपस्थित हूं और वो विशे क्या है वो विशे है आपका पाइथन के ओपरेटर्स तो आईए सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ मैं आज का जो विशे है वो है आपका पाइथन के ओपरेटर्स सबसे पहले तो यह जानना बहस जरूरी है कि बच्चों ऑपरेटर्स क्या होता है तो आप कह सकते हैं वो सिंबल वो संकेतक जो बताता है कि क्या बताता है कि दे आर दा सिंबल्स यूस्टू इनोट दा ओपरेशन बच्चों यह वो सिंबल है जो ओपरेशन को बताता है किस ओपरेशन को जो कि किये जाएंगे किस पर ओपरेंड्स पर यानि आप दूसरे शब्दों में कहें अगर कि A प्लस B तो आप कह सकते हैं कि यहां A और B क्या है दे आर ओपरेंड्स और प्लस क्या है वित्रो प्लस इस कॉल्ड ओपरेटर यह दो बातें बहुत ज़रूरी हैं और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि पाइथन या दुनिया की किसी भी लैंग्वेज में बैसिकली मैं पाइथन के ओपरेटर का यहां जिक्र कर रहा हूं किसी भी लैंग्वेज में आप चले जाओ बीना ऑपरेटर का नौलेज किये बीना ऑपरेटर को सीखे आप उस लैंग्वेज पर विशेज इफेक्टिव कुछ नहीं कर पाऊँगे क्योंकि भाई जब तक और अपरेटर नहीं आएगा और नहीं आएगा तो आपको इक्ष होनी चाहिए कि किस language में कितने प्रखार के operators होते हैं तो आईए आज कि छोटे से वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश करता हूं आज मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूं कि python language में प्रमुख कौन कौन से operators होते हैं और कुछ के बारे में आपसे जिक्र भी करेंगे तो आईए चलिए इस्टार्ट करते हैं python के ऑपरेंटर्स पाइथन पाइथन ऑपरेंटर्स चलिए सबसे पहला मैं बात कर रहा हूं python में अर्थमैटिक ऑपरेंटर्स का यह अर्थमैटिक ऑपरेंटर्स क्या होते हैं दे आर यूस्टू परफॉर्म बेसिक अर्थमैटिक ऑपरेशन बच्चों ये वो ऑपरेंटर्स हैं जो बेसिक अर्थमैटिक ऑपरेशन्स को क्या करते हैं परफॉर्म करते हैं। यह arithmetic operations क्या है, जैसे जोड है, जैसे घटाना है, जैसे गुरा है, जैसे भाग है, तो आएए आपको list of, list of arithmetic operators दिखाता हूँ, list of, कौन-कौन से वो basic arithmetic operators हैं, आपकी, चलिए, तो number one, सबसे पहला, plus, जिसे आप क्या बोलते हैं, addition, नमबर दो, जिसे माइनस कहते हो, सब-traction, यह सब बहुत basic arithmetic operation है, आप इनका प्रियोग अवश्य की होंगे, यह क्या है, मल्टी, apply, चौथा बच्चों, division, पाचवा, यह आपका फिफ्ट नमबर जो होगा, यह क्या है, इस इस मॉडूलस, छट्वा, इसको हम कहेंगे, floor, division, और बच्चों, साथ्वा, जिसे मैं क्या बोलूँगा, यह देखिए, exponent, यह कुल, लिस्ट मैंने दे दी, पाइथन में जितने तुम्हारे arithmetic operators, पाइथन में exist करते हैं, कौन-कौन से arithmetic operators, पहला है addition दो नमबरों को जोलता है, यह दो नमबरों को घटाना, यह गुडा करना, और यह भाग करना, पाइथन में division operator, पर थोड़ा सा मैं focus डालूँगा, यहाँ division operator का काम क्या है, अगर आपने दिया, पाइथन में division करोगे, तो जो answer आएगा, वो 3.0 आएगा, अर्थाथ division operator जो result देता है, वो किस data type में देता है, float में देता है, यह basic जानकारी है, जबकि इसी की जगा बच्चों, अगर आपने लिख दिया 6, floor division 2, तो अब यह जो answer देगा, वो किस में देगा, वो देगा, आपका integer value में देगा, तो अब जो आपको answer मिलेगा, वो INT मिलेगा, तो याद रख लिजे, कि अगर आपको division का result दशमलों में नहीं चाहिए, तो आप floor division यूज़ करना, और अगर आपको normal division चाहिए, तो वो by default दशमलों में देता है बच्चों, इसके अलावा आपका exponent क्या है, मैं इस पे भी थोड़ा सा प्रकाश जालता हूँ, अगर आपने लिखा two exponent three, तो बच्चों ये आपने गलित में पावर वाले प्रश्ण जरूर सॉल्व किये हूँ, two to the power three, तो क्या अंसर देगा, आठ, तो ये बहुत आसान है, बाकी सारे arithmetic operators के बारे में आप as it is जानते हूँ, तो ये हो गया आपके python का पहला arithmetic operators, इसके अलावा, इसके अलावा और कौन सा operator है python में, तो जिसे मैं कह सकता हूँ, relational, या comparison, ये कौन से operators हैं, जैसे की मैं list दे रहा हूँ आपको, list को ध्यान से देखिएगा, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाचवाँ, छठा, ये देखिए, ये क्या है बच्चों, पहला, ये है तुम्हारा greater, greater than, ये क्या है आपका, less than, ये क्या है, greater than, और equal to, ये क्या है आपका, less than, और equal to, ये क्या है बच्चों, not equal to, और ये क्या है, equals to, ये देखिए, ये कितने total आपके relational operator है, उनकी पूरी list आपके सामने मैंने डाल दी, यहाँ पर क्या है, example देखिएगा बच्चों, अगर आपने लिखा, पांच greater than 3, तो ये answer क्या देगा, हमेशा याद रखिए, ये operator जो answer देगा, वो boolean में देगा, true, 3 greater than 5, आप समझ गया होंगे, ये answer क्या आएगा बच्चों, false आएगा, पांच less than 7, answer क्या देगा, true, ठीक है, अगर आपने लिख दिया, पांच बला या बराबर है किसके, पांच की, तो पांच, पांच, पांच से बला तो नहीं है, लेकर बराबर है, तो इन दोनों में कोई भी एक अगर true होगा, तो आपका answer क्या आएगा बच्चों true, इसका मतलब है, greater than or equal to, इसका क्या मतलब है बच्चों, greater than or equal to, इसी तरह से, अगर आपने लिखा, e, 5, less than or equal to, तो पांच, पांच से छोटा नहीं है, लेकिन अगेन क्या है, बराबर है, answer क्या आएगा बच्चों, true आएगा, पांच, not equal to 5, क्या पांच, पांच के बराबर नहीं है, ये कथन गलत है, तो answer क्या आएगा, false आएगा, पांच, not equal to 4, answer, बिल्कुल, true आएगा, क्यों, क्योंकि पांच, चार के बराबर नहीं है, ये कथन क्या है, सत्य है बच्चों, और एक और example देखिएगा, पांच, क्या पांच के बराबर है, जी हाँ, बिल्कुल बराबर है, तो ये answer क्या आएगा, true आएगा, आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, क्या A, capital A, capital A के बराबर है, जी हाँ, बिल्कुल बराबर है, true आएगा, लेकिन क्या small A, capital A के बराबर होगा बच्चों, नहीं होगा, answer क्या आएगा, false आएगा, आगे पाहेंगे कभी आपको, कि ये जो चेकिंग हो रही है, बच्चों, ये S, काई, वैलूस के आधार पे हो रही है, तो देखिए, आपको दो relational operator का idea मिल गया होगा, वो कौन-कौन से, वो आपके, वो मैंने आपको दो category अभी operators के दिखाई, एक arithmetic, और दूसरी कौन सी, आपकी logical, या मैं कहूँ, relational, या comparison operator, इसके बाद बच्चों, तीसरा operator है, python में, जिसको मैं कहता हूँ, logical, वो है कौन सा, and, or, not, and तभी काम करता है, जब आपको, जब आपकी दो की दोनों दी गई condition true हो, और तभी काम करता है, जब दोनों में से, कोई एक condition true हो, और not condition को reverse कर देता है, ये हो गया तुमारा logical operator, इसके बाद बच्चों, एक और operator होता है, जिससे हम कहते हैं, assignment, assignment, operator, ये assignment operator का काम क्या होता है, value को assign करना, from right to left, याद कर लिजे इस चीज को, अगर आपने लिखा yaks बराबर 10, तो 10 right से किधर आ रहा है, left में, यानि x का मान हो गया 10, लेकिन तुम ये नहीं कर सकते बच्चों, कि 10 बराबर yaks, कि value आप left से right की और ले जाएं, ये statement allowed नहीं है, और इसके अलावा, python में बच्चों एक और operator उपलब्ध है, जिसको मैं नाम देता हूँ, bitwise operator, ये वो operator होते हैं, जो bits पर कारे करते हैं बच्चों, individual bit पर work करते हैं, कौन-कौन से हैं, इनका list देखिए, ये देखिए, bitwise, right shift, ये क्या है, bitwise, right, shift, इसी तरह से, bitwise left shift, इसके बाद क्या होता है, bitwise left shift, bitwise right shift, आपका ये impression, ये bitwise and है बच्चों, ये क्या है, bitwise or है, bitwise left shift, bitwise right shift, bitwise and, bitwise or, और ये क्या है, bitwise yaks or, तो ये detail में, आपको जब पूरा वीडियो बच्चों का भी बनाऊँगा, operator का तो आपको जरूर दिखाऊँगा, लेकिन यहां आपको परिचे देना जरूरी है, कि पाइधन में mainly कितने प्रकार के operators होते हैं, तो देखिए, ये बहुत ही कमाल के operators हैं, जिनको हम bitwise operator कहते हैं, इसी तरह से Python में एक operator और है, membership, कौन से operator है, membership operator, जिसमें दो हैं, एक तुम्हारा in है, एक तुम्हारा not in है, ये membership operator क्या करते हैं, बच्चों, ये बताते हैं कि कोई particular value किसी sequence, पाइधन में sequence data type होता है, मैं पुराने वीडियो में आपको कुछ idea दे चुका हूँ, तो कोई particular value किसी sequence का हिस्सा है या नहीं है, ये कौन बताता है, आपके membership operator और पाइधन का last category है, जो operator की, जिसको हम कहते है identity, identity operators, जिसमें दो है बच्चों, एक is होता है, और दूसरा तुम्हारा is not होता है, is और is not दोनों क्या हैं, ये बताते हैं कि जो assignment operator की both the side, यानि left और right side values हैं, या variables हैं, वो same memory location को point करते हैं, या different memory location को point करते हैं, तो देखिए ये पूरी list मैंने आपको python के operators की दी, अगर आपको बच्चों complete in operators की knowledge with program, with practical, with exercise, अगर आपको चाहिए, आप करने के चुक हो, तो आपको बस कुछ नहीं करना, आपको app unique group के download कीजिए, और हमारे साथ जूलिए, वीड आपको कुछ फायदा बच्चों मिल रहा हूँ, तो जल्दी जल्दी सभी लो unique group के app को download कर सकते हैं, अगर आप python के complete knowledge, complete knowledge about each topic चाहते हैं तो, बाकी मैंने आपको operators का एक हलकी सी जलक, एक हलका सा idea इतने नियूनतम समय में देने की कोशिश की है, तो उमीद करता हूँ कि मेरा ये प्रयास बच्चों आपको कुछ फायदे मंद होगा, आपके लिए लाबदायक होगा, इसी आशा के साथ अब मैं विदा लेता हूँ, thank you very much and namaskar